हेलो एवरीवन, मैं Swapnil Tiwari साकार एकेडमी में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। आज हम आर्थिक सर्वेक्षण 2019-20 के बारे में चर्चा करेंगे। यह वीडियो मैंने आपके Quick Revision के लिए तैयार किया है। Quick Revision कहने से तात्पर्य यह है कि यह वीडियो पूर्णतः एमसीक्यू अर्थात मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के आधार पर रहेगा। यह वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। उसका मुख्य कारण यह है कि इस वीडियो पर मैंने आर्थिक सर्वेक्षण के उन प्रश्नों को लिया है जो CGPSC प्रारंभिक परीक्षा में गत वर्ष पूछे गए हैं, गत वर्षों में पूछे गए हैं, और उस आधार पर जो प्रश्न बन सकते हैं उन प्रश्नों को मैंने बनाया है। इसीलिए यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही हम इस वीडियो के अंतर्गत उन पहलुओं पर भी चर्चा करेंगे जिसके कारण एग्जाम में गलतियां होती है। हम आर्थिक सर्वेक्षण का डेटा जानते तो हैं पर एग्जाम में गलती करके आ जाते हैं, जैसे कि यह कृषि क्षेत्र के बारे में पूछा गया है या प्राथमिक क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र के बारे में पूछा गया है या द्वितीयक क्षेत्र। जी हाँ, यह अलग होते हैं, उद्योग क्षेत्र और द्वितीयक क्षेत्र। यह स्थिर मूल्य का आंकड़ा है या प्रचलित मूल्य का, और किस समय कौन सा लेना है, इन पहलुओं पर हम चर्चा करेंगे। तो इसीलिए यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही इस वीडियो का पीडीएफ मटेरियल भी आपको उपलब्ध हो सकता है केवल और केवल हमारे साकार एकेडमी के एंड्रॉयड ऐप पर, तथा आप इसे व्हाट्सएप के थ्रू भी प्राप्त कर सकते हैं, जिसकी जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन पर दी गई है। एंड्रॉयड एप्लीकेशन का लिंक और कॉन्टैक्ट डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। इसके साथ ही मैं आपको यह भी बताना चाहूँगा कि आप साकार एकेडमी से जुड़कर CGPSC PRELIMS और मेंस की ऑनलाइन तैयारी भी कर सकते हैं और 50% छूट का लाभ भी उठा सकते हैं, जिसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से साकार एकेडमी के एंड्रॉयड एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है तथा अपना प्रवेश सुनिश्चित करना है, जिसकी डेमो कक्षाएं आप हमारे एंड्रॉयड एप्लीकेशंस तथा यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आर्थिक सर्वेक्षण के इस सेशन को प्रारंभ करते हैं। चलिए चैप्टर 6 वानिकी में आते हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या 1। इसके पहले हमने और भी 5 चैप्टर्स देख चुके हैं जिसमें आर्थिक सर्वेक्षण के काफ़ी चैप्टर हमने कवर किए हैं। हमने वो सभी प्रश्नों को देखा है जो प्रीवियस पेपर में CGPSC प्रारंभिक परीक्षा में पूछे जा चुके हैं। ठीक है, और उस आधार पर जो प्रश्न बन सकते हैं उन्हें भी हमने 2019-20 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुरूप देख लिया है। ठीक है, तो मैं आशा करता हूं कि उसमें आपका पिछले 5 वीडियो में अच्छा खासा रिवीजन हो चुका होगा। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को भी शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। ये हमारा है प्रश्न संख्या 1। प्रश्न संख्या 1 क्या कह रहा है छत्तीसगढ़ राज्य जैव भौगोलिक दृष्टि से देश में कौन से जैव क्षेत्र में आता है? ठीक है, तो देखिए याद रखिए इंडियन GEOGRAPHY के पॉइंट ऑफ व्यू से बायोजियोग्राफिकल जोन अलग-अलग बांटे गए हैं। यह जैव भौगोलिक क्षेत्र क्या होता है? भाई भौगोलिक क्षेत्र तो हमें पता है, भूगोल तो हमें पता है क्या होता है भैया, पर्वत, पठार, मैदान, वन, ये हो गया आपका भूगोल। इसमें जीवों को भी सम्मिलित कर दिया जाए तो जैव भौगोलिक क्षेत्र कहलाता है। तो जैव भौगोलिक क्षेत्र कहने से तात्पर्य यह है कि उस जगह की वनस्पति और वन्य जीव के आधार पर जब पूरे भारत का वर्गीकरण किया जाता है तो वो भारत के जैव भौगोलिक क्षेत्र कहलाते हैं। ठीक है, तो उसमें जो छत्तीसगढ़ है, हमें ऑप्शन देख के तो लग रहा होगा यार उष्णकटिबंधीय जैव क्षेत्र होना चाहिए या तो दंडकारण्य होना चाहिए। नहीं, छत्तीसगढ़ का जैव क्षेत्र है वो है ऑप्शन नंबर ए, डेक्कन जैव क्षेत्र या दक्कन जैव क्षेत्र, याद रहेगा। तो पहले का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। इस प्रकार प्रश्न संख्या दो, देखिए वानिकी जो अध्याय है, वानिकी से हमारे एग्जाम में बहुत ही लिमिटेड क्वेश्चन आते हैं और आते हैं, गारंटेड आते हैं, चाहे आपका CGPSC हो चाहे CGVYAPAM हो। ठीक है, तो इसीलिए जो लिमिटेड क्वेश्चन है उसको बिल्कुल सॉलिड तरीके से तैयार रखना है। जैसे प्रश्न संख्या दो, छत्तीसगढ़ के लिए वर्ष 2019-20 कुल वन क्षेत्रफल राज्य के भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? राज्य का कुल क्षेत्रफल, छत्तीसगढ़ का कुल वन क्षेत्रफल है भैया कितना? Five nine seven seven two point four zero वर्ग किलोमीटर। अगले प्रश्न में देखेंगे। और छत्तीसगढ़ राज्य का क्षेत्रफल है एक सौ पैंतीस एक सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर। ठीक है, तो यह एक सौ पैंतीस एक सौ इक्यानवे वर्ग किलोमीटर का कितना प्रतिशत है? तो प्रश्न संख्या दो का आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 44.2%। देखिए 43.13 भी देखा हुआ डेटा है, ये आरक्षित वनों का डेटा है, अभी आएगा आगे प्रश्न में मैंने इसे कवर किया है, तो यहाँ याद रखेंगे प्रश्न संख्या दो का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 44.2। तो उसी तरीके से जो प्रश्न संख्या तीन है, छत्तीसगढ़ राज्य वन क्षेत्रफल की दृष्टि से देश में कौन से स्थान पर आता है? देखिए इसी प्रश्न में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। तो वन क्षेत्रफल की दृष्टि से छत्तीसगढ़ राज्य का स्थान क्या है? चौथा। ठीक है, लेकिन यदि ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है ना, भले हमने यहाँ बेस्ड ऑन प्रीवियस पैटर्न इसमें लिखा है, लेकिन ये CGPSC, ACF और व्यापम के एग्जाम में ये एक परमानेंट क्वेश्चन वन क्षेत्र से रहता ही है। ठीक है, तो वन क्षेत्रफल की दृष्टि से छत्तीसगढ़ राज्य का कौन सा स्थान है भारत में? चौथा। लेकिन यदि ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा यहाँ पे प्रश्न संख्या तीन, लेकिन यदि यही प्रश्न संख्या चार हो, छत्तीसगढ़ राज्य वनावरण की दृष्टि से देश में कौन से स्थान पर है, तो इसका हो जाएगा option number C, option number C यानी कि तीसरा। अब इसे समझ लेते हैं, इसमें कंफ्यूजन होता होगा, इसमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि भाई जो फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट होती है Bharat forest survey research institute के द्वारा जो जारी की जाती है, उसका डेटा और छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण का डेटा कुछ भिन्न है, ऐसा बिल्कुल नहीं है ना। वह बिल्कुल मिलता जुलता डेटा है, कुछ भी अलग उसमें नहीं है, कोई इसमें एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है। बहुत ही आम भाषा में समझना है कि वनावरण कहने का मतलब होता है भैया केवल और केवल वन, केवल और केवल वन जहां पर आरक्षित, संरक्षित और अवर्गीकृत वन को सम्मिलित किया जाता है, वही आपका वनावरण कहलाता है। तो उस दृष्टि से छत्तीसगढ़ कौन से स्थान पर है? तीसरा। लेकिन वनावरण में जब वृक्षावरण जोड़ दिया जाता है, यानी कि और भी जो वृक्ष लगाए जाते हैं, ठीक है, इसे आप इस प्रकार से समझ सकते हैं कि कुछ एक हेक्टेयर भूमि में 10% से कम यदि वृक्ष है तो वो वृक्षावरण कहलाता है, और 10% से अधिक वृक्ष है तो वनावरण कहलाता है। ऐसा आप एग्जाम्पल के तौर पे समझ सकते हैं, ठीक है। तो यदि यही वनावरण में वृक्षावरण जोड़ दिया जाता है तो वो कुल वन क्षेत्र कहलाता है, और उस दृष्टि से छत्तीसगढ़ का स्थान क्या है राज्य भारत में चौथा। लेकिन वनावरण कहेगा तो क्या है? तीसरा। क्लियर हो रही है बात? ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या पाँच में आते हैं। छत्तीसगढ़ के लिए वर्ष 2019-20 कुल वन वन क्षेत्रफल का कितना, कुल वन क्षेत्रफल कितना है? ठीक है, तो ये बिल्कुल डेटा रट लेंगे, option number A five nine seven seven two point four zero. अभी तक तो डेटा रटा भी गया होगा, आप तैयारी कर रहे हैं। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या छह में आते हैं। छत्तीसगढ़ के लिए वर्ष 2019-20 का वन क्षेत्र के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? भाई कह रहा आरक्षित वन क्षेत्र है आपका पच्चीस हज़ार सात सौ बयासी दशमलव एक सात वर्ग किलोमीटर, जो कि कुल वन क्षेत्र का तिरालीस दशमलव एक तीन प्रतिशत है। ठीक है, ये तो सही है। संरक्षित वन क्षेत्र चौबीस हज़ार zero three six point one zero वर्ग किलोमीटर, जो कि कुल वन क्षेत्र का चालीस दशमलव दो दो प्रतिशत है। जी हाँ, यह भी सही है। अवर्गीकृत वन क्षेत्र नौ हज़ार नौ सौ चौवन दशमलव एक तीन, जो कि कुल वन क्षेत्र का सोलह दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। जी हाँ, यह भी बिल्कुल सही है। ठीक है, तो यह तीनों कथन सही है, इस प्रकार आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए, वनों को प्रशासन के आधार पर तीन भागों में बांटा जाता है, आरक्षित वन, संरक्षित वन और अवर्गीकृत वन। आरक्षित वन एकदम शॉर्ट में जहां पर प्रवेश पूर्णतः प्रतिबंध होता है वो आरक्षित वन है। संरक्षित वन जहां पर प्रवेश की अनुमति होती है, जहां पर कुछ कार्यों के लिए जैसे कि वनोपज संग्रहण, घरेलू उपयोग हेतु जलाऊ लकड़ी इकट्ठा करना और पशुओं का चारण, इस हेतु अनुमति के साथ यहाँ पर प्रवेश दिया जाता है, तो यह संरक्षित वन कहलाता है। अवर्गीकृत वन जो न तो आरक्षित है न तो संरक्षित है, ठीक है, तो वह अवर्गीकृत कहलाता है। और इसका जो डेटा लिखा हुआ है कि यह कुल वन क्षेत्र का इतना है, 40.22 है, 16.65 है, यह सारे डेटा बिल्कुल ऑथेंटिक है, आप रिफर कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में कुल आरक्षित वन क्षेत्र कितना है यह भी पूछा गया है, और कुल वन क्षेत्र का वह कितना प्रतिशत है, यह भी एग्जाम में पूछा गया है। इसीलिए डेटा मैंने साफ-साफ यहाँ पर लिखा है, आप इसे बिल्कुल नोट डाउन करेंगे और कंठस्थ करेंगे। प्रश्न संख्या सात में आते हैं, छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम की स्थापना कब की गई है? तो छत्तीसगढ़ राज्य वन विकास निगम की स्थापना की गई है मई 2001। यह भी एग्जाम में पहले पूछा जा चुका है, इसे बिल्कुल रट लेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य के औद्योगिक वन परियोजना मंडल निम्न में से कौन से है? तो देखिए भैया, कोरबा, रायगढ़, जगदलपुर सभी औद्योगिक वन परियोजना मंडल है। नौ वन परियोजना मंडल है, जिसमें से तीन औद्योगिक वन परियोजना मंडल है, एक है कोरबा, दूसरा रायगढ़ और तीसरा जगदलपुर। यानी यहाँ आंसर होगा क्या? ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। ठीक, तो ये वन के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो आर्थिक सर्वेक्षण से संबंधित है, लेकिन इसके अलावा भी वन क्षेत्र से काफी प्रश्न जो है पूछे जाते हैं, जैसे कि भाई कितने वनवृत्त हैं, ठीक है, आ, वन अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है, उसका क्षेत्रीय कार्यालय कहाँ है, वन पाल प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है, ठीक है। आ, इसके अलावा मतलब फॉरेस्ट से रिलेटेड ये और भी क्वेश्चन है जो छत्तीसगढ़ GEOGRAPHY की कक्षाओं में हम पढ़ते हैं, मैंने पढ़ाया है, अगर आप आप में से कुछ लोगों ने वो पढ़ा भी है मुझसे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें वहाँ पे कवर होंगी, मैं केवल आर्थिक सर्वेक्षण से रिलेटेड ही फैक्ट आपका कवर कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगले चैप्टर में आते हैं। चैप्टर सेवन खनिज एवं अन्य। अन्य कहने का मतलब कि ये भाई हमारी आर्थिक सर्वेक्षण की आखिरी क्लास होगी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर वो सारे डेटा मैं आपके कवर करूंगा जिसमें आपको कंफ्यूजन होता है या जो आपको बिल्कुल सटीक या ऑथेंटिक चाहिए। इसके बाद के जो चैप्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग चैप्टर नहीं है, और उसके बाद के जो चैप्टर हैं चलिए हम उस पर थोड़ा बाद में चर्चा करते हैं, ठीक है। पहले हम इसे शुरू करते हैं। तो चैप्टर सेवन खनिज एवं अन्य, प्रश्न संख्या एक, छत्तीसगढ़ के लिए वर्ष 2018-19 में गौण खनिजों का मूल्य कितना था? यह CGPSC PRELIMS 2014 का क्वेश्चन है। देखिए मैं ऐसे क्वेश्चन को छोड़ने वाले क्वेश्चन मानता हूं। अब चूंकि हम पुराने क्वेश्चन देख रहे हैं इसलिए क्वेश्चन मैं आपके लिए रखा हूं। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, नब्बे हजार सात सौ पाँच दशमलव पाँच पाँच लाख। ये गौण खनिजों का मूल्य है। खनिजों को दो कैटेगरी में बांटा जाता है, मुख्य खनिज और गौण खनिज, ठीक है। मुख्य खनिज जो है लगभग चौरानवे प्रतिशत है और गौण खनिज जो है वह छः प्रतिशत है, ठीक है। तो मुख्य खनिजों का उत्पादन और राज मतलब ये राजस्व में हिस्सा है ना, 94% जो है आपका मुख्य खनिजों का हिस्सा छः परसेंट लगभग जो है आपका गौण खनिजों का हिस्सा है। तो इसीलिए गौण खनिजों का ज़्यादा नहीं रहता है, इससे कई गुना ज़्यादा मुख्य खनिजों का है। और दया है वो एग्जाम में नहीं पूछा गया, केवल गौण खनिजों का पूछा गया है। तो पूछा गया है तो आप इसे बिल्कुल याद रखिए। अब चूंकि हम गौण खनिजों का देख रहे हैं तो एक मुख्य खनिज का भी देख लेते हैं। इसी आधार पे एक प्रश्न बनेगा कि छत्तीसगढ़ के लिए वर्ष उन्नीस बीस में मुख्य खनिजों का मूल्य कितना था। मूल्य या उत्पादन मूल्य लिखेगा, एक ही है। तो भैया इसका आंसर भी ऑप्शन नंबर ए है, नौ करोड़ संतावन लाख अंठावन हजार पाँच लाख। मतलब वो करोड़ के बाद लाख है ना, ठीक है, तो करोड़ के बाद लाख, ऐसा कंफ्यूज नहीं होना है कि उतना ही लाख है केवल, वो करोड़ के बाद लाख है। तो ये ऑप्शन नंबर दो। ऐसे प्रश्न नहीं आते हैं पर आया है 2014 में तो आया है, ठीक है। तो मैं ऐसे प्रश्नों को छोड़ने वाले प्रश्न मानता हूँ, इतना बड़ा डेटा आप क्या याद रखोगे यार, फिर भी आप याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न जो CGPSC PRELIMS 2017 में पूछा गया है, प्रश्न संख्या तीन, छत्तीसगढ़ राज्य के खनिज उत्पादन मूल्य का अखिल भारत के कुल उत्पादन मूल्य का सबसे अधिक प्रतिशत वर्ष 2012-13 से 17-18 अक्टूबर तक की अवधि में किस वर्ष रहा है? तो आपको लग रहा होगा कि ये 17-18 तो बिल्कुल ये पीएससी 2017 का as it is same question है सर, इसको 19-20 नहीं किया आपने, आपके मन में हो सकता है डाउट आ रहा होगा, लेकिन आ, आर्थिक सर्वेक्षण जो 2019-20 है उसमें 17-18 तक का ही डेटा अपडेटेड है। तो यदि यह क्वेश्चन आया तो एज इट इज़ आएगा, नहीं तो यह क्वेश्चन नहीं आएगा। और प्रश्न संख्या तीन का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, 17-18, जस्ट दुगना वृद्धि हो गया था, इसीलिए सबसे अधिक प्रतिशत कब पूछा गया था 17 के पेपर में, जो कि क्या है आपका 2017-18। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। इसी प्रकार 2017 का ही खनिज से क्वेश्चन था कि छत्तीसगढ़ राज्य में कोयला का उत्पादन वर्ष 2012-13 से 2018-19 की अवधि में किस वर्ष पिछले वर्ष की तुलना में घटा है। ठीक है, एकदम अलग क्वेश्चन था ना, किस वर्ष पिछले वर्ष की तुलना में घटा है। तो प्रश्न संख्या चार, इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी 2015-16। तो क्या सर ये हमको हर खनिजों का पढ़ना पड़ेगा? जी नहीं, आपको हर खनिज का पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कोयले, कोयला का अग्रणी उत्पादक राज्य है आपका छत्तीसगढ़। भारत में कोयले के उत्पादन में छत्तीसगढ़ राज्य का प्रथम स्थान है। ठीक है, इसीलिए पूछा गया। और याद रखिए कोयले का उत्पादन हर साल बढ़ रहा है सिवाय 2015-16 के। इसके साथ यह फैक्ट भी याद रखना है, क्या कोयले का उत्पादन प्रति वर्ष बढ़ रहा है सिवाय 15-16 के। 15-16 को ही वो पिछले वर्ष की तुलना में कम हुआ है और 15-16 को ही कोयले का उत्पादन 2018-19 तक न्यूनतम रहा है।
याद रहेगा, दो एक्स्ट्रा फैक्ट याद रखेंगे ना। पहला तो यही हुआ कि पिछले वर्ष की तुलना में कब घटा है, पंद्रह सोलह में, ठीक। और पंद्रह सोलह में ही ये क्या रहा है, न्यूनतम रहा है। पंद्रह सोलह में ही यह क्या रहा है, न्यूनतम रहा है, याद रहेगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। फिर इसके बाद अगस्त 2018 की स्थिति में भारत में उत्पादित खनिजों के मूल्य में राज्य का योगदान प्रतिशत कितना है? यानी कि भैया जैसे 100 करोड़ रुपए का पूरे भारत में खनिजों से मूल्य या राजस्व प्राप्त हुआ है तो उसमें छत्तीसगढ़ का योगदान कितना है, इस प्रकार पूछा जा रहा है। तो यह प्रश्न संख्या पाँच, इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए 9.3 परसेंट। याद रहेगा, यह उत्पादन में योगदान नहीं है, उत्पादन खनिज के मूल्य में योगदान है ना, उत्पादन खनिज के मूल्य में योगदान है, ध्यान रखेंगे इस बात का। कितना, ऑप्शन नंबर ए 9.3 परसेंट। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या छह, छत्तीसगढ़ के राजस्व में खनिज के दोहन से प्राप्त राजस्व का योगदान लगभग कितने प्रतिशत है? तो यह है भैया पेटेंट जो पिछले तीन चार साल से चल रहा है सत्ताईस प्रतिशत। छत्तीसगढ़ राज्य को जो राजस्व की प्राप्ति होती है उसमें सत्ताईस प्रतिशत हिस्सा खनिज राजस्व का होता है। ठीक है, तो यह भी एग्जाम में पूछा गया है कई बार। ठीक, तो CGPSC में नहीं पर यह व्यापम में कई बार पूछा गया है, इसे आप याद रखेंगे। प्रश्न संख्या सात में आते हैं, देश के कोयला उत्पादन का कितने प्रतिशत उत्पादन का प्रतिनिधित्व छत्तीसगढ़ राज्य करता है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का होगा ऑप्शन नंबर ए बाईस दशमलव तीन तीन प्रतिशत। याद रहेगा। तो देश में सर्वाधिक कोयले का उत्पादन छत्तीसगढ़ राज्य करता है, पहले नंबर पर है, और कितने प्रतिशत उत्पादन का प्रतिनिधित्व करता है? बाईस दशमलव तीन तीन। देश के कुल बाईस दशमलव तीन तीन प्रतिशत कोयला को अकेला छत्तीसगढ़ ही उत्पादित करता है। ठीक है, अब इसके साथ ही कुछ फैक्ट आप और याद रखेंगे कि जैसे कि छत्तीसगढ़ में लौह अयस्क का उत्पादन में छत्तीसगढ़ जो है भारत में कितने प्रतिशत का प्रतिनिधित्व करता है, तो वह है आपका कितना, सोलह दशमलव दो दो प्रतिशत का प्रतिनिधित्व करता है। याद रहेगा। उसी प्रकार आपका चूना पत्थर के उत्पादन में ग्यारह दशमलव एक नौ प्रतिशत का करता है और बॉक्साइट के उत्पादन में छह दशमलव दो छह प्रतिशत का करता है। ये ऑप्शन भी मैंने उसी अकॉर्डिंग बनाया है। देखिए ये आपको आर्थिक सर्वेक्षण के पहले पैराग्राफ में इक्कीस परसेंट लिखा हुआ मिलेगा। अगर आपके मन में डाउट आ रहा होगा या कहीं किसी नोट्स में आपने ट्वेंटी वन परसेंट पढ़ा होगा तो मैं आपको बता दूं ये आपको इक्कीस परसेंट लिखा हुआ डेफिनेटली मिलेगा, लेकिन वो दो हज़ार अठारह तक का है, वो आपका उसके आगे के वर्ष को सम्मिलित नहीं किया गया है। ठीक है, तो ये एग्जैक्ट डेटा है, आप मूल प्रति भी लिखी हुई देख सकते हैं कि भाई पहले पैराग्राफ में जो लिखा है वो तो अट्ठारह तक, ये सत्रह तक का ही है, लेकिन जो उसके बाद के पैराग्राफ है, उसके बाद जो टेबल दिया है उसमें पूरा अठारह उन्नीस उन्नीस बीस का डेटा दिया हुआ है, तो वो आपका है बाईस दशमलव तीन तीन प्रतिशत कोयला। ठीक है, क्या प्रश्न समझ आया ना? छत्तीसगढ़ का भारत के कुल खनिज उत्पादन में कोयले में योगदान जो है बाईस दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। लौह अयस्क के कुल उत्पादन में योगदान सोलह दशमलव दो दो प्रतिशत है। चूना पत्थर में ग्यारह दशमलव एक नौ प्रतिशत है और बाक्साइट में छः दशमलव दो छः प्रतिशत है। ठीक है, तो लाइन से चारों का भी इसमें डेटा हमने ले लिया। प्रश्न संख्या आठ में आते हैं। प्रश्न संख्या आठ आपसे कह रहा है कि मुख्य खनिजों से प्राप्त राजस्व में अधिक से कम का सही क्रम क्या है। भाई जो खनिज से राजस्व प्राप्त हो रहा है उसमें सर्वाधिक से प्रारंभ करते हुए कम में आपको क्रम बताना है। जैसे कि भाई स्वाभाविक है लोहे का उत्पादन सर्वाधिक होता है, ठीक है, तो लोहे से राजस्व सॉरी कोयले का उत्पादन सर्वाधिक है, कोयले के उत्पादन में छत्तीसगढ़ अग्रणी राज्य है, तो कोयले से ज़्यादा राजस्व आता होगा। तो आपका ऑप्शन ए और ऑप्शन डी तो होगा नहीं, कोयला वाला ही होगा। तो इसका आंसर यहाँ टिक भी लगा रह गया है, ठीक है, तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, कोयला पहला नंबर, लौह अयस्क दूसरा, चूना पत्थर तीसरा, बाक्साइट चौथा। याद रहेगा। तो कोयला हो जाएगा पहले नंबर पे, लौह अयस्क दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे चूना पत्थर और चौथे नंबर पे बाक्साइट। राजस्व प्राप्ति में अधिक से कम की ओर ये क्रम है, ठीक है। लेकिन यदि यही उत्पादन में पूछेगा अधिक से कम, तब भी सेम आंसर आएगा, ठीक है। सर्वाधिक उत्पादन कोयला, दूसरा नंबर आपका लौह अयस्क, तीसरा चूना पत्थर और चौथा बाक्साइट। याद रहेगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। जिला खनिज संस्थान न्यास नियम कब अधिसूचित किया गया है? तो प्रश्न संख्या नौ का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 22 दिसंबर 2015। देखिए ऐसे ही कंफ्यूजिंग बनेंगे, हो सकता है आपका 2 अक्टूबर को भी ध्यान चल दे, 1 नवंबर को भी चल दे, 15 अगस्त को तो खैर हो सकता है नहीं आना चाहिए, पर जा सकता है। इसका आंसर है 22 दिसंबर 2015 को जिला खनिज संस्थान न्यास नियम अधिसूचित किया गया है। अब ये जिला खनिज संस्थान न्यास है क्या? देखिए छत्तीसगढ़ के 27 जिला में जिला खनिज संस्थान न्यास बनाए गए हैं, ठीक है, जहां पर जिला खनिज कोष डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड बनाया जाता है। यह खनिज संस्थान न्यास क्या करते हैं, जहां भी उस जिला में खनिज का उत्पादन होता है तो रॉयल्टी के रूप में 30 प्रतिशत, बीस से 30 प्रतिशत रॉयल्टी के रूप में वह राजस्व प्राप्त करते हैं, ठीक है। और जो रॉयल्टी के रूप में वह राजस्व प्राप्त कर रहे हैं या मूल्य प्राप्त कर रहे हैं या जो भी पैसा प्राप्त कर रहे हैं, उसका इस फंड, उसे इस फंड में जमा किया जाता है, किसे, जिसे डीएमएफ कहा जाता है, डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड कहा जाता है।
इस फंड का इस्तेमाल करने का उद्देश्य फिक्स है कि इस फंड को प्राथमिक क्षेत्र के विकास के लिए ही, प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र, सॉरी, प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र के विकास के लिए ही खर्च करना है, जिसमें से 60% उच्च प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र में खर्च करना है और बाकी 40% जो है वह अन्य प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र में खर्च करना है। समझ में आया क्या है ये? तो जिला खनिज संस्थान न्यास समझ लीजिए एक विभाग है, खनिज विभाग का एक हिस्सा है, जो उस जिले में खनिजों का जो उत्पादन किया जाता है उससे रॉयल्टी के रूप में 20 से 30% रुपए कुछ प्राप्त करता है, ठीक है, पट्टे के आधार पर। और यह जो 20 से तीस प्रतिशत पैसा इकट्ठा होता है उसका 60% प्रा-, उच्च प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र में खर्च करना अनिवार्य रहता है और बचा हुआ जो हिस्सा है अन्य प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र में खर्च करना होता है, ठीक है। तो यह जो पैसा है वो कहलाता है डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड, ठीक है। यह कोष जो है फंड कहलाता है डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड। और इस डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड के लिए या जिला खनिज संस्थान न्यास के लिए राज्य का जो पदेन अध्यक्ष होते हैं वो मुख्यमंत्री होते हैं, याद रहेगा, ठीक है। और भी इसमें क्रम होता है तो उतना डिटेल जानने की जरूरत नहीं, इतना सफिशिएंट है, वो सब हम मेंस की क्लास में देखते हैं, देखेंगे भी। प्रश्न संख्या 10 में आते हैं, CMDC Chhattisgarh mineral development corporation के द्वारा कौन सी परियोजना संचालित नहीं की जाती है? तो देखिए कोल की जाती है, बॉक्साइट की जाती है, चूना पत्थर नहीं की जाती, option number C answer. Corundum की जाती है। तो याद रखिए सीएमडीसी के द्वारा 5 परियोजनाएं संचालित की जाती है, जिसमें से आपका कोल, बॉक्साइट, कोरंडम, लौह अयस्क और टिन, ऐसी 5 परियोजनाएं संचालित की जाती हैं। प्रश्न संख्या 11 में आते हैं, छत्तीसगढ़ में नवीन प्रस्तावित एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र आईआईडीसी निम्न में से कहां पर है? तो देखिए धूरागांव बस्तर, अभनपुर रायपुर, जी जामगांव धमतरी और सुकमा में सुकमा, ये 4 जगह में नवीन प्रस्तावित आईआईडीसी एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र, यही आईआईडीसी का फुल फॉर्म है, में बनाया जाना प्रस्तावित है। याद रहेगा कहाँ? 4 जगह। पहला तो यही है धूरागांव बस्तर, दूसरा अभनपुर रायपुर, तीसरा जी जामगांव धमतरी। इस प्रकार आपका आंसर हो गया है उपर्युक्त सभी, ठीक है। इसके अलावा चौथा है सुकमा में सुकमा, ठीक है। तो ये 4 जगह नए आईआईडीसी के तहत औद्योगिक क्षेत्र आप इसे समझ सकते हैं। आईआईडीसी है क्या? आईआईडीसी एक प्रकार से केंद्र सरकार की योजना है जिसके तहत औद्योगिक क्षेत्र का विकास किया जाता है। इसमें 60% अनुदान अधिकतम 6 करोड़ तक केंद्र सरकार के द्वारा दिया जाता है और शेष अनुदान राज्य सरकार के द्वारा वहन किया जाता है।
किसी औद्योगिक क्षेत्र के विकास के लिए। इसी योजना का नाम है IIDC, integrated infrastructure development centre, एकीकृत अधोसंरचना विकास केंद्र। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या 12। इसके अलावा जो अन्य औद्योगिक क्षेत्र और उससे संबंधित प्रश्न है वो हम सीजी GEOGRAPHY में देखते हैं, वो मैं नहीं कवर कर रहा हूँ। ठीक है, वो भी आर्थिक सर्वेक्षण में दिया हुआ रहता है। प्रश्न संख्या 12, छत्तीसगढ़ की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता राज्य के गठन से सितंबर 2019 तक की स्थिति में कितनी प्रतिशत बढ़ गई है? तो कितनी प्रतिशत बढ़ गई है भैया? तो प्रश्न संख्या 12 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, एक सौ सैंतीस प्रतिशत बढ़ गई है। क्लियर है? इस प्रकार प्रश्न संख्या 13, छत्तीसगढ़ राज्य की कुल विद्युत उत्पादन क्षमता सितंबर 2019 तक कितनी थी? तो इसका आंसर रखेंगे ऑप्शन नंबर ए, बत्तीस चौबीस पॉइंट सेवन जीरो। याद रहेगा बत्तीस चौबीस पॉइंट सेवन जीरो। छत्तीसगढ़ में कुल 11 ऊर्जा गृह थे, जिसमें से 7 ताप विद्युत गृह हैं, ठीक है, और 4 जल विद्युत गृह हैं। 7 ताप विद्युत गृह को मिलाकर और 7 और 4 11, टोटल 11 को मिलाकर छत्तीसगढ़ राज्य का कुल विद्युत उत्पादन होता था चौंतीस चौबीस पॉइंट सेवन जीरो। ठीक है, लेकिन 2019 में कोरबा ईस्ट जो था उसे 200 मेगावाट का जो कोरबा ईस्ट था उसे डीकमीशन कर दिया गया है, अर्थात बंद कर दिया गया है। तो हर जो ऊर्जा गृह रहते हैं उसकी एक उम्र होती है, उस उम्र के बाद उसे बंद कर दिया जाता है, उत्पादन वहां पर समाप्त कर दिया जाता है। इसीलिए उत्पादन क्षमता हाल ही में कम हुई है, चौंतीस चौबीस पॉइंट सेवन जीरो से बत्तीस चौबीस पॉइंट सेवन जीरो हो गई है, 200 मेगावाट यह कम हो गई है। ठीक है, लेकिन गठन से लेके अभी तक एक सौ सैंतीस प्रतिशत बढ़ गई है ना, तो यह डेटा याद रखेंगे। ठीक है, और वह कौन से 11 है भाई? आपका मड़वा है, कोरबा वेस्ट है, कोरबा ईस्ट है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी है, और आपका जल विद्युत है, गंगरेल है, सिकासार है, हसदेव है, मिनी माता बांगो परियोजना जो है, ऐसा 11 है, पूरा ढेर सारा है। हम सीजी GEOGRAPHY में देखते हैं, मैं उसे यहाँ कवर नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या 14, देखिए नया डेटा है, इसे आप बिल्कुल रटिए, मैं आपको सलाह दूंगा। छत्तीसगढ़ में जनगणना 2011 के ग्रामों के अनुसार 100% विद्युतीकृत ग्रामों की संख्या कितनी है? तो 100% विद्युतीकृत ग्रामों की संख्या है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस हजार पाँच सौ सड़सठ, one nine five six seven. याद रहेगा जी। ठीक है, अब यहाँ हो सकता है पढ़ने में डाउट हो रहा होगा, तो ये जो वन नाइन सौ प्रतिशत जो कह रहे हैं, वर्तमान में तो छत्तीसगढ़ में भैया बीस हजार से ज़्यादा गांव हैं, लेकिन 2011 की जनगणना आर्थिक सर्वेक्षण में स्पेसिफिक लिखा हुआ है, 2011 की जनगणना के ग्रामों के अनुसार, 2011 की जनगणना के ग्रामों के अनुसार 100% विद्युतीकृत। तो 2011 की जनगणना में कुल ग्राम कितने थे? उन्नीस हजार पाँच सौ सड़सठ, उस हिसाब से यह 100% विद्युतीकृत हो गया है, लेकिन 20,000 से ज़्यादा गांव है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका खनिज एवं अन्य के साथ ये आर्थिक सर्वेक्षण का टॉपिक हमारा समाप्त होता है, ठीक है। अब इसके बाद जो आर्थिक सर्वेक्षण में अध्याय बसते हैं, जैसे कि सामाजिक सेवाएं, शिक्षा, स्वास्थ्य संबंधी सेवाएं, ठीक है, तो ये सारी योजनाएं वाले चैप्टर हैं। जनसंख्या का मैंने आपको बताया है कि जनसंख्या से संबंधित हमने एक पीडीएफ मटेरियल तैयार किया है, ठीक है। वह पीडीएफ मटेरियल जो है आपको हमारे साकार एकेडमी के एंड्रॉयड एप्लीकेशन से भी उपलब्ध हो सकता है और हमारे संस्थान के व्हाट्सएप नंबर से भी उपलब्ध हो सकता है। दोनों की जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, ठीक है। तो जनसंख्या का तो सारा फैक्ट वहाँ पे कवर हो जाएगा, उसे बिल्कुल प्रेफर कीजिएगा। इसके अलावा जो योजनाओं से संबंधित आपका आर्थिक सर्वेक्षण का डेटा है वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग नहीं है। मैंने उन पहलुओं पर ज़्यादा फोकस किया है जहां एग्जाम में कंफ्यूजन होता है, जहां डेटा पढ़ने में भी कठिनाई आती है, तो मैंने उन पहलुओं पर प्रयास करते हुए ताकि आपका अच्छे से एक रिवीजन हो जाए, एक सॉलिड स्ट्रक्चर डेटा से संबंधित आपका तैयार हो जाए, इसलिए मैंने इस छः वीडियो के सेशन को बनाया था। इस छः वीडियो के सेशन को यदि हम शुरू से देखें तो लगभग हम 115 क्वेश्चन कवर कर चुके हैं, जिसमें हम आर्थिक सर्वेक्षण के 16 चैप्टर में से 10 चैप्टर को कवर कर चुके हैं और जो इसके अलावा बाकी 6 चैप्टर बचते हैं उस 6 चैप्टर से आपके पिछले 2014 से लेके 2019 के CGPSC PRELIMS के एग्जाम में उन 6 चैप्टर में से 6 क्वेश्चन नहीं आए, ठीक है। और वो सबसे बड़ा चैप्टर है, ढेर सारी योजनाएं हैं उसमें। तो मेरी एक सलाह ये भी रहेगी कि समय को ध्यान में रखते हुए अगर आपकी तैयारी अभी आर्थिक सर्वेक्षण की पूरी नहीं हो पाई है और आप अभी तैयारी करने बैठ रहे हैं तो इतना ही जितना मैंने बताया है उसे फोकस कीजिए, वो बाकी जो है बहुत वास्ट है, उसे आप छोड़ दीजिए, ये मेरी सलाह है। लेकिन आप पहले से तैयारी यदि कर रहे हैं और उसे पढ़े हैं या किसी आप लोकल पब्लिकेशन की बुक को या किसी भी स्टडी मटेरियल को आप प्रेफर करते हैं और उसमें आपको डेटा मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसका आर्थिक सर्वेक्षण का मूल प्रति देखकर मैं यह सलाह दूंगा कि आप समय व्यर्थ ना करें, क्योंकि उससे क्वेश्चन आया भी तो बहुत कम आएगा। आप पहले यदि पढ़ चुके हैं तो उसे आप रिवाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आर्थिक सर्वेक्षण के सेशन को समाप्त करता हूं। यह हमारा छः वीडियो का सेशन रहा, ठीक है। और मैं आशा करता हूं कि आपके बहुत सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे, आपका एक अच्छा खासा रिवीजन हो गया होगा, ठीक है। अब इस पूरे छः वीडियो का जो 115 प्रश्न है उसका पीडीएफ मटेरियल भी आप चाहे तो हमारे साकार एकेडमी के एंड्रॉयड एप्लीकेशन तथा संस्थान के व्हाट्सएप के थ्रू आपको प्राप्त हो सकता है, ठीक है। तो यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है, यह छः वीडियो पूरा सेशन आपको पसंद आया है तो आप इसे बिल्कुल लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। अपना रिव्यू आप बिल्कुल कमेंट करें, ठीक। और साकार एकेडमी से जल्द से जल्द जुड़े CGPSC PRELIMS और मेंस की ऑनलाइन तैयारी के लिए। आप जल्द से जल्द साकार एकेडमी से जुड़े।
SAKAR एकेडमी में CGPSC MAINS की कक्षाएं CGPSC PRELIMS के तुरंत बाद ऑनलाइन कक्षाएं प्रारंभ हो रही है और अधिक जानकारी के लिए आप संस्थान में संपर्क कर सकते हैं। तब तक घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सबसे ज़रूरी स्वस्थ रहिए। Thank you.